आर्थिय बिग्यानिकों ने सोर मंडल से बाहर एक नवे ग्रह की खोज की है इसका आकार सांस से तेड़ गुना ज्यादा बड़ा है जो हमारे यहां से 725 परकासवर्ष दूर पर है तो हम यहां पर जाने की कलपना भी नहीं कर सकते दोस्तों इस खोज का क्रेडिट एमधाब के बिग्यानिकों को जाता है और इस रों के मुताबिक यह डिस्कवर टी आर एल एडवांस रेडियल वेलोसीटी आबू स्काई सर्च ऑप्टिकल फाइवर फैड स्केप्टोग्राफ यह इस्तमाल से भारत में पहली बार की गई है क्योंकि इस ग्रह का आकार प्रिस्पती से 1.4 गुना ज्यादा अधिक है इस तारे को HD 82139 और टैस के कैटलोग के हिसाब से 1789 के नाम से भी जाना जाता है विग्यानिकों का यह कहना है कि यह नया स्टार सिस्टम बहुत ही अनोखा है यह अपने होस्ट स्टार का महज 3.2 दिन में परिकर्मा पूरा कर लेता है और डिस्टेंस सन और मरकरी प्लेनेट के पीच का जो डिस्टेंस का करीब दस्मा हिस्सा है दोस्तों एक एस्ट्रनॉमिकल यूनिट ए यू 930 लाक मेल के बराबर होता है और यह प्लेनेट अपने होस्ट स्टार से इतना करीब है जिस वज़ह से यह ग्रह काफी गरब हैं और तापमान तकरीबन 2000 डिग्री तक पहुंच आता है और इतने ज्यादा तापमान में इंसानों को इस प्लेनेट पे रहने का सवाली नहीं पैदा होता और इसके अलावा इसका डिस्टेंस भी बहुती ज्यादा अधिक है हम परकास की इगती से ट्रैवल करते हुए भी अगर यहाँ पे पहुंचने की कोसिस करें तो हमारी वो कोसिस सारी धारसा ही रह जाएगी क्योंकि यह डिस्टेंस बहुती बड़ा है और परकास के स्पीड से ट्रैवल करना अभी तो नमुम्किन है थैंक्यो गाइस